How to fix Windows 11 taskbar not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि taskbar not working problem आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। अगर आपका taskbar काम नहीं कर रहा है तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, मैं आपको बताऊंगा क्या सॉल्यूशन करना है, कैसे प्रॉब्लम सॉल्व होगा। ठीक है, सो taskbar दोस्तों बेसिकली ये है जो आपका नीचे पे होते हैं स्क्रीन पे। सो, अगर वो काम नहीं कर रहा है तो उसमें आप एप्लीकेशंस पिन नहीं कर सकते, ठीक है, और सारे साथ दोस्तों आप उसमें कुछ एप्लीकेशन जो है पिन करके ओपन नहीं कर सकते, तो ऐसा प्रॉब्लम होते हैं। सो बेसिकली दोस्तों अगर आपका taskbar काम नहीं कर रहा है तो इस वीडियो को देखें, सॉल्यूशन को फॉलो कीजिए और आपका प्रॉब्लम सॉल्व कीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपको आ, करना क्या है अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम आ जाते हैं तो। तो दोस्तों सबसे पहले आप अपने पीसी को रिस्टार्ट कर लीजिए, ठीक है। आपके जो पीसी है उसको एक क्विक रिस्टार्ट कर दीजिए और उसके बाद एक बार चेक करके देखिए, ठीक है। रिस्टार्ट करने के लिए दोस्तों आप अपने कीबोर्ड में, ठीक है, आपके जो कीबोर्ड होते हैं उसमें आप विंडो की प्रेस कीजिए, आपको ये इंटरफेस मिल जाएगा। एंड then power of में क्लिक करके यहाँ पे रिस्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, पावर बटन पे। या फिर आप यहाँ पे ये भी कर सकते हैं, control L T and delete option है, सो यहाँ पर कर सकते हैं या नहीं। ओके, यहाँ पर भी ऑप्शन आपको मिल जाएगा नीचे, ठीक है। मैं आपको दोबारा से बता देता हूँ, control L T and delete button को एक साथ में क्लिक कीजिए तो आपको वहाँ पे भी ऑप्शन मिल जाएगा जहाँ से आप रिस्टार्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यही करना है। और उसके बाद में दोस्तों अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो आपको दूसरा सॉल्यूशन करना पड़ेगा, लेकिन एक बार चेक करके देखिए रिस्टार्ट के बाद अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर नहीं होते तो आपको दोस्तों यहाँ पे अपना डिवाइस मैनेजर को ओपन करना होगा, control shift N E S C, ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट ओके, इससे यहाँ पे हमारा जो है टास्क मैनेजर ओपन हो रहा है। सो, हमें ओपन करना है डिवाइस मैनेजर, ठीक है। तो उसका शॉर्टकट तरीका मैं आपको बता देता हूँ क्या करना है। ओके दोस्तों यहाँ पे हमें आ, सही जगह पर ही जाना है, ठीक है, control shift N E S C, क्योंकि आ, हमें यहाँ पर करना क्या है, हमें विंडो एक्सप्लोरर को एक बार रिस्टार्ट करना है, ठीक है, विंडो एक्सप्लोरर। तो आ, मुझे लगा डिवाइस मैनेजर पे जाना है, तो यहाँ पे आ, विंडो को जो है विंडो एक्सप्लोरर को आप रिस्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे चेकआउट करके देख सकते हैं आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होते या नहीं होते। अगर सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर सॉल्व नहीं होते हैं तो फिर दोस्तों आप यहाँ पे आ, क्या कर सकते हैं, यहाँ पे क्लिक कीजिए, अपना रन को ओपन कीजिए, यानी कि आपको विंडो की प्लस आर में क्लिक करना है एंड then यहाँ पे एक ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा एम एस कॉन्फ़िगरेशंस, एंटर में क्लिक कीजिए और आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको बूट सर्विस में क्लिक करना है, हाइड ऑल माइक्रोसॉफ्ट सर्विस कर लीजिए और उसके बाद ओके करके डिसेबल ऑल कर दीजिएगा, ठीक है। उतना करने के बाद दोस्तों आप चेकआउट करके देख सकते हैं आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक, तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो विंडो प्लस आई पे क्लिक कीजिए, यानी कि आपका सेटिंग, उसके बाद विंडो को अपडेट कर दीजिएगा, ठीक है। विंडो अपडेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर चेक करके देखिए, अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर उसके बाद भी सॉल्व नहीं हो रहा है तो यहाँ पे आपको पर्सनलाइजेशन के अंदर पे आपको taskbar के रिलेटेड कुछ सेटिंग्स मिलेगा, जैसे कि सर्च ओपन कर लीजिए, टास्क व्यू ओपन कर लीजिए, विजेट्स ओपन कर लीजिए एंड चैट को ओपन कर लीजिए, ठीक है। तो इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको बंद कर देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर किस किस का आपको ज़रूरत है, जैसे कि taskbar बिहेवियर का ऑप्शन है, यहाँ पे taskbar अलाइनमेंट आप सेट कर सकते हैं, शो बेजेस का ऑप्शन यहाँ पे आप, ठीक है, इसको इनेबल कीजिए और ऑटोमेटिकली हाइड the taskbar को आप सेट मत कीजिएगा। इसको करने से क्या होता है, आपका taskbar ऑटोमेटिक हाइड हो जाते हैं, ठीक है। सो इसको आप बंद करके रखिए, I mean on okay off करके रखिए। And share any window from my task bar and ये option select the far corner and the task bar to show the desktop. Okay, सब कुछ आपको ऑन कर देना है यहाँ पर, जो भी जो मैंने आपको बताया है उसको फॉलो कर लीजिएगा। उसके बाद में दोस्तों आप चेकआउट करके देखिए, सॉल्व हो जाएगा आपका problem and this is how you can fix it, ठीक है। तो यही सॉल्यूशन है दोस्तों, आपको जो फॉलो करके सॉल्व करना है प्रॉब्लम। आपका taskbar आपको मिल जाएगा, सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। तो यहाँ पे दोस्तों आपको ये सॉल्यूशन फॉलो करना पड़ेगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.